Hello friends, आज हम बनाएँगे चावल आटे का पापड़। तो एक कटोरी चावल से हम लगभग सौ पापड़ बना करके तैयार करेंगे, वो भी बिना बेले, बिना मेहनत के। सिर्फ पंद्रह मिनट में ये बन करके तैयार हो जाएगी। और जैसे ही ये बनेगी ना, आपके हाथ और मुँह दोनों ही नहीं रुकने वाले इसे खाने के बाद में। तलने से आपको समझ में आ ही गया होगा, ये बिना soda और बिना खार के हमने इतने अच्छे पापड़ बन, बना करके तैयार किए हैं, वो भी बिना मेहनत के और बिना झंझट के। ये देखिए कितने कुरकुरे और क्रिस्पी बने हुए हैं ये पापड़, बहुत ही पतले पतले हैं ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लिया है। इसमें डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा। तो आप जिस भी कटोरी से मेज़रमेंट कर रहे हैं ना, वही कटोरी से सारा मेज़रमेंट करेंगे यहाँ पर। तो एक कटोरी यहाँ पर मैंने चावल का आटा डाला है। गैस को अभी मैंने चालू नहीं किया है। और इसके लिए एक बड़ा बर्तन लीजिए आप, क्योंकि ये बाद में बढ़ती है बहुत ज़्यादा। अब जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया है, उसी कटोरी से लगभग यहाँ पर आठ या नौ कटोरी पानी डालेंगे हम। तो अभी मैंने चार कटोरी डाला है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी डाल करके अगर हम मिक्स करेंगे ना, इसमें जो है गुठलियाँ पड़ जाएँगी और उसे छुड़ाने में फिर बहुत समय लग जाएगा। इसीलिए हमने, इसीलिए यहाँ पर हमने कम पानी डाला है। सबसे पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मतलब इसे घोल लेंगे अच्छे से, ताकि इसमें कोई भी गांठ ना रहे। पाँच कटोरी यहाँ पर मैंने फिर से पानी डाला है। अगर आपको ये बहुत जल्दी गाढ़ी होने लगे ना और लगेगा कि ये पक नहीं पाएगा इतने पानी में, तो आप एक कटोरी और डाल सकते हैं एक्स्ट्रा। कभी-कभी चावल पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि चावल बहुत ज़्यादा पुराने हैं तो बहुत सारा पानी लगता है इसमें। तो उसके हिसाब से आप पानी यहाँ पर डाल लीजिए अच्छे से, और बिगड़ने का कोई भी झंझट नहीं है इसमें, क्योंकि पानी अगर ज़्यादा हो जाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसे हमें पकाना ही रहता है, लेकिन पानी कम मत कीजिए यहाँ पर। तो नौ या दस कटोरी लगभग पानी लग ही जाएगा, आप कोई भी चावल यूज़ करेंगे तो भी। अब गैस को चालू कर देंगे और इसे कंटिन्यू पकाएंगे हम। तो चम्मच आप चलाते रहिए, नहीं तो ये नीचे चिपकती है। और बहुत ही कम समय में ये बन, बना करके आप इसे रेडी कर लेंगे। बिल्कुल भी ज़्यादा मेहनत नहीं है। यहाँ पर इसे हमें अच्छे से पकाना है बस। पकाने में ही आपको थोड़ी सी मेहनत लगेगी, उसके बाद में इसमें और कोई भी मेहनत नहीं है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च है, स्वाद अनुसार नमक है। नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि पापड़ सिकुड़ती है, उसके बाद में इसमें नमक की क्वांटिटी ज़्यादा लगती है। तो लगभग पाँच मिनट में ही ये देखिए गाढ़ा होने लगा है ये। तो पानी यहाँ पर मुझे कम लग रहा है तो मैंने लगभग एक कटोरी और पानी डाल दिया है। और ये देखिए लगभग सात मिनट में ही ये अच्छे से गाढ़ी होनी स्टार्ट हो गई है। अभी इसे हमें अच्छे से चला चला करके और पकाना है। फ्लेम को हल्का सा हाई करेंगे। उसके बाद देखिए बहुत ऊपर तक उठ करके आती है, इसीलिए मैंने कहा था कि यहाँ पर हम बड़े बर्तन का उपयोग करेंगे।
ये देखिए, इस तरह से चलाते जाइए आप कलछी से। कलछी जो हमने लिया है ना, उसके ऊपर देखेंगे इस तरह से लाइन ड्रॉ हो रही है। बस इतनी पतली रखनी है हमें। इससे थोड़ा सा गाढ़ा भी कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत करिए आप, नहीं तो बनाने में फिर दिक्कत होगी। और इसे इतना ही पतला रखेंगे तो हमारी पापड़ जो है वो बहुत ही पतली पतली बन करके रेडी हो जाएगी। एक प्लास्टिक की पॉलीथीन लेंगे हम, उसके ऊपर कलछी से इस तरह से डालते जाएंगे। और ये लगभग आपको टोटल पंद्रह मिनट या बीस मिनट लगेगा इसे बना करके रेडी करने में। और पतली पतली सही से हल्की हल्की सी फैलाते जाएंगे। तो देखिए, ना बेलने की झंझट है, ना हमने यहाँ पर soda, इनो कुछ भी नहीं डाला है। बहुत ही कम समय में इतने सारे पापड़ बन करके तैयार हुए हैं, वो भी एक कटोरी चावल के आटे से। तो है ना बहुत ही अच्छी रेसिपी, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिए एक बार इसे। अगर आपके यहाँ धूप नहीं भी है तब भी ये पंखे के हवा में ही सूख जाएगी और एक दिन में ही ये पल पलटने के लायक हो चुकी है देखिए। और दो दिन में ही ये पूरी सूख करके रेडी हो गई है। इतनी पतली है ना, इसीलिए ये बहुत जल्दी सूख जाती है। तो आप पापड़ बनाने का बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। आप जब भी आपका मन करे आप फटाफट से पानी में घोलिए और बना लीजिए। और आपको जितना भी बनाना है उसके हिसाब से आप पानी की क्वांटिटी रखिए और आप बिना फेल हुए आप इसे एक एक ही बार में बना सकते हैं। ये देखिए कितनी ट्रांसपेरेंट है ये, इसके आर पार मुझे अपनी उंगलियां दिखाई दे रही है। बहुत ही अच्छी पापड़ बनी हमारी और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।